नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो आप लोग के कहने के अनुसार हमने एक नए लोकेशन पे आ गए हैं। आप लोग कमेंट में भर भर के कमेंट कर रहे थे कि भाई खिलाड़ी फिल्म का शूटिंग लोकेशन दिखाओ। जो उस जगह का नाम बता देता हूँ। अभी हम गुजरात के सिलवासा में हैं, गुजरात के सिलवासा ज़िले में हैं और वहाँ पे एक गार्डन है नक्षत्रा नाम से। तो उसी गार्डन में खेसारी लाल की फिल्म खिलाड़ी, जो आप लोग बहुत कमेंट करके बोल रहे थे भाई खिलाड़ी फिल्म का शूटिंग लोकेशन दिखाइए, तो खिलाड़ी का एक गाना शूट हुआ था इसी गार्डन में, जिसको आज हम आप लोग को दिखाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना। उस गाने के बोल थे लाहे लाहे मला ए राजा, ऐसे कुछ गाना था, तो आप सुन लेना।
लाहे लाहे मला, लाहे लाहे मला।
तो उसी गाना को यहाँ पे शूट किया गया था, तो आज हम उसी के लोकेशन को दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, ये फिल्म जब रिलीज़ हुई थी तो बिहार में 6 मई 2016 को रिलीज़ हुई थी और मुंबई में 15 जुलाई 2016 को रिलीज़ हुई थी। तो अभी आप समझ सकते हैं ये हो गया है 16 4 20 1 21, एक पाँच साल हो गया है फिल्म को रिलीज़ हुए। तो यहाँ पे कुछ सीन हैं, यानी जो पेड़ पौधे हैं ये बड़े हो चुके हैं। तो अभी हम आपको दिखाएंगे, नहीं तो आप लोग कहेंगे कि ये चीज़ मैच नहीं कर रहा, वो नहीं मैच कर रहा। तो आप ध्यान से देखना, हम पूरा मैच कराएं। और ये जो ब्रिज दिख रहा है ना, ये वाला ब्रिज, तो इस ब्रिज का भी सीन उसमें दिखाया गया है। आपने गाना सुना होगा तो इस ब्रिज पे इधर से खेसारी लाल और इधर से मधु शर्मा आती हैं। तो अभी हम स्क्रीनशॉट में आपको मैच करके दिखा देते हैं, वीडियो पे बने रहना। गाने का पहला सीन यहाँ से लिया गया है, आप देख सकते हैं, जिसमें ये पेड़ को दिखाया गया है थोड़ा सा। और ये जो फूल का सीन है, ये, ये जो फूल के पेड़ है ये छोटे-छोटे थे, अभी बड़े हो गए हैं। और पीछे ये जो हरा वाला छतरी दिख रहा वो दिख रहा था, और ये वाला पेड़ दिख रहा था। तो आप स्क्रीनशॉट में मैच करना, यहीं से सीन लिया गया है जहाँ पे मधु शर्मा डांस करती हैं। तो और ये बोर्ड जो दिख रहा है ये भी दिखाया गया है। तो मैच करना, पेड़ जो है बड़े हो गए हैं, वो छतरी पूरा दिख रहा था, वो जो पेड़ है ना उसके सामने वो छोटा था उस समय, अभी तो बहुत बड़ा हो गया। तो सीन जो है यहीं से लिया गया है पहला, और दूसरा सीन कुछ इस प्रकार से लिया गया है। एक सीन यहाँ से लिया गया है जिसमें ये फूल के पेड़ को दिखाया गया और ये जो पेड़ है इसका थोड़ा सा सीन दिख रहा है। और ये जो चीज़ दिख रहा है इसके ठीक सामने यहाँ पे ऐसा कुछ, यहाँ पे खेसारी लाल और मधु शर्मा डांस करते हुए नजर आएंगे। और पीछे यहाँ पे ये जो ब्रिज टाइप में बना हुआ दिख रहा है, यहाँ पे एक पेड़ था वो अभी नहीं है, बाकी ये दो पेड़ सुरक्षित हैं, ये वाला और ये वाला पेड़। तो यहीं पे डांस कर रहे थे खेसारी और मधु शर्मा। आप स्क्रीनशॉट में मैच करना, ये वाले पेड़ उस समय छोटे-छोटे थे, अभी तो थोड़े बड़े हो गए हैं।
एक सीन के अंदर ये पेड़ को दिखाया गया है, तो कैमरा कुछ इस प्रकार से एंगल था, उनका कैमरा ऊपर से एंगल था और इसमें ये वाला पेड़ दिखाई पड़ता है और ये जो पानी की टोटी लगी है ये भी दिखाई पड़ता है। और जो खेसारी लाल और मधु शर्मा है यहाँ पे डांस करते, तो आप स्क्रीनशॉट में मैच करना, सेम इसी जगह से सीन को लिया गया था। ये फूल के पेड़ काफ़ी बड़े हो गए हैं, उस समय छोटे-छोटे थे और ये पेड़ को दिखाया गया है। और इधर ये पेड़ दिखाई देता है जो उस समय ये भी छोटा था और ये पानी की टोटी को दिखाई पड़ता है, तो यहाँ पे डांस करते हुए नज़र आते हैं। और दूसरा जो सीन है, ये जो ब्रिज दिख रहा है उसके उस पार लिया गया है, तो वहाँ पे चलते हैं और आपको दिखाते हैं। और काफ़ी बड़ा गार्डन है, देखो बहुत बड़ा, और काफ़ी लोग यहाँ पे आए हैं घूमने के लिए। तो ये इसका भी सीन है, लेकिन पहले वो दिखा देता हूँ फिर इसका सीन दिखाता हूँ। तो सीन जो है यहाँ से लिया गया है कुछ, ये फूल को दिखाया जाता है ये वाला। और ये जो पेड़ है ना, ये पेड़ उस समय बहुत छोटे-छोटे थे, अभी बहुत बड़े हो गए हैं। तो खेसारी लाल और मधु शर्मा यहाँ पे डांस करती हैं और उनके पीछे ये वाला पेड़ दिखाई पड़ता जो उस समय बहुत छोटे थे। आप देख लेना स्क्रीनशॉट में, यही तीनों पेड़ थे जो छोटे-छोटे थे। और ये वाला जो फूल के पेड़ दिख रहे हैं ये भी दिखाया गया है, ये भी बहुत छोटे थे। और इसमें देखना ये वाला जो यहाँ पे ये वाला फूल दिख रहा है, ये भी स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं, ये इसको भी दिखाया गया है। तो यहीं से सीन को लिया जाता है, आप स्क्रीनशॉट में उसी प्रकार से मैच कर सकते हैं। एक सीन यहाँ से लिया गया है जिसमें इस ब्रिज को दिखाया गया है। तो खेसारी लाल इधर से और मधु शर्मा इस साइड से आते हैं और दोनों ब्रिज के ऊपर डांस करते हैं। तो आप स्क्रीनशॉट में देखना, ये तालाब को दिखाया गया है और ये उस समय यहाँ पे कलर लगा हुआ था तो इसलिए ये थोड़ा वो दिख रहा है, अभी तो कलर नहीं है, थोड़ा काई टाइप में हो गया है। और ये वाला पेड़ और ये पेड़ को दिखाया गया है और स्क्रीनशॉट में देखना ये लाइट को भी दिखाया गया है और पीछे का जो घर दिख रहा है उसको भी दिखाया गया और ये एक ये वाला भी दिख रहा है। तो स्क्रीनशॉट में मैच करना, यहीं से सीन लिया गया है। और इस समय इसमें कमल के फूल हैं, देखो अभी वहाँ पे देखो, वहाँ पे दो तीन फूल लगे हैं और इधर कुछ पत्तियाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं, फूल तो नहीं दिख रहा है। और यहाँ पे एक बोर्ड है, ये देखो लिखा है, तालाब में प्रवेश निषेध है, पानी में कूड़ा एवं कचरा न डालें, पानी से दूर रहें। तो ये लिखा हुआ है, इसमें तालाब में जाने की अनुमति नहीं है। और ये वाला रास्ता है इधर से ऐसा ऐसा उधर जाने के लिए, और एक रास्ता इधर से है। तो काफ़ी अच्छा ये लोकेशन है, तो आप देख सकते हैं। फिल्म का एक सीन यहाँ पे लिया जाता है, जिसमें ये, ये जो पेड़ हैं, ये बड़े वाले पेड़, ये बहुत छोटे थे उस समय, यानी पाँच साल पहले ये बहुत छोटे थे। तो यहाँ पे Khesari Lal Yadav और मधु शर्मा यहाँ डांस करती हैं। और ये गेट देखो उस समय कैसे थे, अभी देखो पेड़ कैसे छा लिए इसको चारों तरफ से। तो ये गेट को दिखाया गया था, और ये वाला भी पेड़ दिखाया गया था, और ये रास्ता जो है ये भी दिखाया गया था। तो आप स्क्रीनशॉट में मैच करना। ये पेड़ उस समय बहुत छोटे-छोटे थे, अभी देख लेना कितने बड़े हो गए हैं। ये देखो पाँच साल में काफ़ी बड़े हो गए। और ये गेट को भी देख सकते हैं। और ये पेड़ तो अभी कटिंग वटिंग होता है तो वैसे ही है, फ़िलहाल थोड़ा सा बड़ा हो गया है। और ये, ये जो मेन चीज़ है, ये, ये जो इसका चलने का रास्ता बनाया गया है, इसको मैच कर सकते हैं। ये वाला, ये वाला, और ये जो वाइट पट्टी है ना घास से ढपा हुआ, ये वाला, इसको दिखाया गया था। और सीन जो है ऐसा कुछ दिखाया गया था। यहाँ पे आगे, यहाँ पे खेसारी डांस करते हैं। तो और एक सीन के अंदर कुछ इस प्रकार से दिखाया गया था, कुछ यहाँ से दिखाया गया था, जिसमें ये वाला पेड़ छोटे-छोटे ये भी दिखाई पड़ते हैं, और ये गेट भी दिखाई पड़ता है। और ये पीछे जो घर है ना, ये देखो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ तब मिल, ये घर, ये घर भी दिख रहा होता है। और ये जो पेड़ थे घर के पास, ये छोटे थे, अभी बहुत सारे हो गए हैं, इसलिए घर नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो सीन जो है दूसरा यहीं से लिया गया है। और एक सीन जो है ना, एक सीन जो है वहाँ पे लिया गया है, तो वहाँ पे चलते हैं और आपको दिखाते हैं वो वाला सीन कैसे लिया गया है। तो चलिए दिखाते हैं। अभी हम यहाँ पास में आ गए हैं, तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी प्यारा लग रहा है। ये कटिंग जो आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है ये चीज़। तो सीन जो सीन की बात करते हैं, जो सीन लिया गया था ये, ये जो बड़ी-बड़ी घास दिख रहा है, यहाँ पे सीन को लिया गया है, जिसमें ये टाँकी और ये घर ये भी दिखाई पड़ता है। और ये जो ये फूल वाला जो पेड़ है ये उस समय बहुत छोटे थे, तो ये भी दिख रहा है। और यहाँ पे खेसारी लाल और मधु शर्मा डांस करती हैं, और पीछे का ये जो डिज़ाइन है आप इस चीज़ को मैच कर सकते हैं। और एक जो सीन है वो थोड़ा सा अंदर में लिया गया है, इसके अंदर में, तो उसको भी हम दिखा देंगे कैसा लिया गया। और इसको थोड़ा ऊपर से कैमरा एंगल करेंगे तो काफ़ी अच्छा से आएगा। ये देखो, तो अगला जो सीन है यहाँ पे लिया गया है, आप देख सकते हैं जो खेसारी होते हैं, ये जो गली होती है यहाँ, ये गली में खेसारी और मधु शर्मा डांस करते हैं। और कैमरा में मैं जहाँ पे खड़ा हूँ यहीं पे ठीक से यहीं से एंगल किया गया था। और ये ग्रीन वाला घास आप देख सकते हैं इसको, और ये पीछे का घर और ये टंकी आप उसी प्रकार से देख सकते हैं। तो आप मैच कर लीजिए, यहीं से सीन को लिया गया है। और जो खेसारी होते हैं इस जगह पे डांस करते होते हैं, इसको कई तरह से दिखाया गया था। कभी कैमरा ऊपर करके दिखाया गया है, तो कभी अलग इधर से ऐसा घुमा के दिखाया गया है, और कभी फिर कैसे दिखाया गया, तो कई प्रकार से इसी जगह को दिखाया गया है। तो ये जो सीन है यहीं से लिया गया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। और अगर हमसे कुछ कहना चाहता है या सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। और हमसे पर्सनली अगर बात करना चाहते हैं तो हमारा Instagram आईडी यहाँ पे देखो शो हो रहा है, तो Instagram पे जाइए, वहाँ पे आइए, बात बात करते हैं, जो भी आपके सवाल जवाब हैं सब वहाँ पे पूरा बात होएगी। तो अभी आपने Instagram को फॉलो नहीं किया है तो जाइए फॉलो कर लीजिए। वीडियो को करते हैं यहीं पे समाप्त, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।